एक गाना गाने के लाखों रुपे फीस लेती है नेहा ककड, करोडों की समपत्ती की है मालकिन नेहा ककड बलेवुड की मशूर सिंगर है नेहा भारत के युवाओं की पसंदीदा सिंगर बन चुकी है युवा नेहा के गानों को सुनना बहुत पसंद करते है नेहा ने इंडियन आइडल दो में भी प्रतिभाग किया था हालाकि वे उस शो को जीत नहीं पाई इसके बाद 2008 में नेहा को मीत ब्रदर्स डौरा कमपो जेलबम नेहा दर रॉक में गाने का मौका मिला गाने के साथ ही नेहा ने डांस और मौडलिंग में भी हाथ आजमा आया नेहा लाइव शो भी कर चुकी है नेहा केवल अपने गानों के लिए ही नहीं बलकि अपने लोग को लेकर भी चर्चा में रहती है नेहा का ड्रेसिंग स्टाइल लोगों को बहुत पसंद आता है सोशल मीडिया पर नेहा को लाखों लोग फ़लो करते हैं नेहा अपने छोटे भाई टोनी कककर के साथ कई एल्बम्स ऑन यूट्यूब पर शेयर करती रहती हैं जिन पर करोडो व्यूट्ज भी आते हैं नेहा ने जब इंडियन आइडल में प्रतिभाग किया तो उनको यह कहकर रिजेक कर दिया गया कि उनकी आवाज में दम नहीं है लेकिन आज नेहा उसी शो की जज़ बन गई है एक दाने के इतने रुपए लेती है नेहा ककड नेहा ककड इलगाना गाने के लिए 10-15 रुपए चार्ज करती है नेहा को महेंगी कारों का बहुत जियादा शोक है नेहा के बास औरी रेंज रोवर के अलावा मर्सेडीज भी है जो उनको ने हाल ही में खरीदी है अगर निहा की कुल संपत्ती की बात की जाए तो वे 50-60 करोड की संपत्ती की मालकिन है इसके अलावा निहा के बास लगजरी हुई कारों का कलेक्शन भी है